नमस्कार दोस्तों स्वागेता आपका हमारी यूटुब चैनल पर आज हम कुछ ऐसे चीजों के बारे में बात करेंगे जो आपकी मेमरी पावर को बढ़ाएगी आपकी याददा स्टेज कर गया आपकी दिमाग को पेज कर देगे कि आपकी brain memory पावर कमजोर है और अब छुट छुटी और कई बार तो कुछ महत्तापुन बाते भूल जाते हैं कि आप भूलने की आदत से प्रशाने रहते हैं तो आज हम आपको कुछ ऐसी साधारन चीजों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें खाकर अपने दिमाग को तेज और अपनी brain memory को सुपर बुष्ट कर सकते हैं जी हां दोस्तों दिमाग को तेज और memory को शार्प बनाने आहरों के बारे में बात करेंगे के इन चीजों उखान से दिमाग की आदस्त बढ़ती है दोस्तों बादाम बादाम में अंटियोक्सिंट पाई जाते हैं रोजाना बादाम खाने से दिमाग को तेज बनाए जा सकता है अच्छे परनाम पाने के लिए आप बादाम वाला दोद भी पी सकते हैं बादाम को ब्रेन फूड भी कहा जाता है इसलिए अपनी ब्रेन पावर को बढ़ाने के लिए बादाम को जरूर खाएं हल्दी दिमाग को बहुत ही लाप पंचाती है हल्दी सरफ खाने में रंग और स्वाद को इने ब्राती बलकि इसके सेवन से आपका दिमाग भी शार्प बनता है हल्दी का प्योग करने से अलजाइमर की बिमारी से बचा जा सकता है दिमाग के डैमेज सेल्स को रिपेर करना काम भी करती है जेतुन का तेल आपको ना सिर्फ अच्छी स्किन परदान करता है बलकि ओलिव ओयल आपके दिमाग के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है ओलिव ओयल के इस्तिमाल से आप अपनी याज़दास्त को बढ़ा सकते हैं ग्रीन टी को गुनों की खान कहा जाता है दिमाग को शांत और एकागर करने से ग्रीन टी साहता करती है हरी चाही में पाई जाने वाले पॉली फिनॉल दिमाग को संतुलत करने मदद करते हैं हर रोज दो से तीन कप ग्रीन टी का सेवन करना चाहिए जिससे आप अपनी याज़दास्त को बढ़ा सकते हैं तुलसी को अमरी तक कहा गया है तुलसी सरफ पुजा पाठ और धार्मिक दृष्टी से नहीं फाइदे मन्त बलकिया स्वास्ते की दृष्टी से भी बहुत फायमाता पुरने प्रति दिन दो से तीन तुलसी के पत्ते खाने से बार बर भूलने की बिमारी से छुटकारा पाया जा सकता है अजवायन की पत्तियों को अरोमा थ्रैपी में इस्तिमल किया जाता है अजवयन की पत्यों में अंटी ओक्सिडेंट पाई जाते हैं जो शिरीर को स्वस्थ और दिमाग को तेज बनाने में मज़द करते हैं दिमागी शक्ति के विकास के लिए अजवयन की पत्यों का इस्तिमल करना न भोलें अखरोड को ब्रेन फूड कहा जाता है अखरोड को फॉड़ने पर ये अंदर से मनुष्य के दिमाग की तरह दिखता है सिर्थ दिमाग की तरह दिखने की वज़ए से इसे ब्रेन फूड नहीं कहा जा सकता बलकि इसके गुनों की वज़ए से इसे दिमागी भोजन कहा जाता है अखरोट में ओमेगा 3 फैटी असिड, प्रोटीन, फाइबर और अंटी ओक्सिंड बर्पूर मातर में पाई जाती है और जाना थोड़ी थोड़ी मातर में खुड़ खाने से बोलने की यादास दूर होती है और यादास बढ़ती है केसर को दुनिया का सबसे महंगा हर्ब या मसाला माना गया है दुनिया सबसे महंगा मसाला होने का मतलब यह भी सार्थ्य करता है क्योंकि केसर भोजन के स्वाज को दुगदा बना जिता है केसर का इस्तिमल अनिद्रा दूर करनों ले और शर्थी के रूमे किया जाता है आपकी यादास्त बढ़ेगी तो दोस्तों यह थे वो अहार जिन को आप अपनी रुजाना के खाने में शामिल कर सकते हैं और अपनी यादास्त को तेज कर सकते हैं आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्थेवर्तिक जानका लेकर आएंगे इसके लिए हमारा चैनल सब्सक्र कि पार आप का टेजिस स्वादेवर्तिक रमिल को हुआ कि गैसंत विएर्तिक रदू हे में और